नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very good evening to all of you people. This is your master teacher Harsh Priyam, जो कि आपके सामने है लाइव, और आज बात करने वाले हैं सबसे बेहतरीन top 10 best engineering colleges India के, जो बैंगलोर में हैं। और ये बैंगलोर के टॉप 10 engineering colleges क्यों लेकर आया हूं, इसके पीछे का एक खास उद्देश्य है, दो उद्देश्य हैं इनफैक्ट। पहला उद्देश्य तो ये है बड़ा क्लियर सा कि यार बैंगलोर में बड़े अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं, क्योंकि सिंपल सी बात बताता हूं, बैंगलोर हमारे बैंगलोर हमारे देश का सिलिकॉन वैली कहा जाता है। और आपको बता दूं, इंडिया की जो टोटल जीडीपी है उसमें एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने की कोशिश हमेशा की जाती है। क्यों की जाती है? जाहिर सी बात है भैया, एक्सपोर्ट बढ़ाएंगे तो फॉरेन करेंसी आएगा, एफडीआई हमारे पास आएगा और हमारा करेंसी स्ट्रांग होगा। ये सिंपल सा नोशन है। आपको बता दूं, इस एक्सपोर्ट में सबसे बड़ा एक्सपोर्ट का जो शेयर है 40% के अराउंड, वो 40% के अराउंड एक्सपोर्ट हमारा होता है आईटी सर्विसेज, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, जहां पे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर ऐसी चीजों से रिलेटेड हम सर्विसेज देते हैं। और ये सब कुछ हो पाया है बैंगलोर जैसे शहरों की वजह से, क्योंकि Bangalore is one of that city जहां आईटी हब जिसको कहा जाता है, लाखों नहीं करोड़ों के तादाद में लोग यहां काम करते हैं और इसकी वजह से इंडिया एक वर्ल्ड में सुपर पावर रिकॉग्नाइज हो रहा है। अब इन चीजों को जब मैं देखता हूं तो साफ बड़ा समझ में आता है कि भैया इसीलिए शायद वहां इतने ज्यादा जॉब्स हैं और इसीलिए जो भी वहां जाता है उसको नौकरी मिली जाती है, मोर और लेस। काबिलियत अच्छी होगी तो ज्यादा पैसे की मिलेगी, काबिलियत कम होगी तो कम पैसे की मिलेगी, बट मिल सबको जाती है। तो इसीलिए बैंगलोर जैसे जगहों से कॉलेजेस करना सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होता है। तो ये सबसे पहला कारण है कि क्यों मैं टॉप 10 engineering colleges आपके सामने लेकर आया हूं बैंगलोर वाले। क्लियर? अब दूसरा कारण बताता हूं आपको। दूसरा कारण यह है कि यार आपको पता होना चाहिए कि वेदांतु भी बैंगलोर में ही है। मतलब मैं आ, हमारा ऑफिस, हमारा सेंटर, हम लोग we are in all in Bangalore. तो हम पहली बार बैंगलोर में ऑफलाइन आ रहे हैं। ऑफलाइन आ रहे हैं मतलब मैं सबसे पहले आपसे मिलने आ रहा हूं। तो हमने एक meet and greet session arrange किया है and that we have arrange for Bangalore students. जो बच्चा बैंगलोर में है या उसके आसपास है, कल के डेट पे, कल के डेट पे मतलब 28, कल 28 है ना, आ, कौन सा दिन है कल? 28 है ना, हाँ 28 है। तो कल 28 है, 28 अक्टूबर, 28 अक्टूबर को कल के दिन मैं बैंगलोर में वेदांतु के ही सेंटर पे, EBC square is the name, इस ईबीसी स्क्वायर सेंटर पे, ये वेदांतु का ऑफिस है, यहाँ पे हम लोगों ने मीट एंड ग्रीट प्लान किया है। इस मीट एंड ग्रीट में सारे बच्चे आ सकते हैं। कल शाम को 6 बजे मैं सारे बच्चों से मिलूंगा और मिलके खूब धमाल मचाएंगे। और इस मिलने के पीछे का उद्देश्य क्या है? बस आपसे बातें करना, आपके बारे में जानना, आपकी कोई दिक्कत है, परेशानी है तो इस चीज को समझना और समझकर आपको किसी भी चीज पे हेल्प चाहिए, सपोर्ट चाहिए, सजेशन चाहिए, वो सब चीज देना। तो ये दूसरा ऑब्जेक्टिव है, इसीलिए ये सेशन है। तो I guess सारे लोगों को ऑब्जेक्टिव क्लियर होगा। तो जो भी बच्चा बैंगलोर में है वो मिलने आना कल जरूर।
H S R layout EBC square, Vedantu EBC square H S R layout, ऐसा लिखना तो तुमको गूगल मैप पे लोकेशन मिल जाएगा। फोर्थ फ्लोर पे आना है कल शाम छह बजे, अट्ठाईस अक्टूबर शाम को छह बजे। अब ये सुन के बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे सर हमारे शहर भी आओ, तो चिंता नहीं कीजिए, दिल्ली और पुणे भी आ रहे हैं और उसके अलावा दूसरे शहर भी आएंगे। दिल्ली पुणे का बस डेट फिक्स हो गया है। दिल्ली को मैं आ रहा हूँ फोर्थ ऑफ नवंबर को, चार नवंबर को दिल्ली में रहूंगा, पांच नवंबर को पुणे में रहूंगा। इन दोनों के जगह मतलब कहाँ पे रहूंगा एग्जैक्ट लोकेशन के लिए इसी वीडियो में नीचे गूगल, सॉरी इसी वीडियो के नीचे गूगल फॉर्म डला हुआ है, उस गूगल फॉर्म में तुम अपना एंट्री डाल देना। एंट्री जैसे ही डालोगे तो तुमको नोटिफिकेशन, मतलब तुमको एक इनवाइट पहुंच जाएगा, ऑफिशियल इनवाइट, और उस इनवाइट के थ्रू तुम मेरे से मिलने आ सकते हो। ठीक है, चलो जी, तो यहां तक ही हो गई बात कंप्लीट। अब जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसा बेहतरीन कंटेंट आपको इसी चैनल पे मिलेगा। तो ऐसा बेहतरीन कंटेंट आपको मिलते रहे इसके लिए मेक श्योर करें कि चैनल सब्सक्राइब रहे। और शुरू करते हैं सबसे प्यारा, सबसे पहला बेहतरीन सा college, that is International Institute of Information Technology, that is triple I T Bangalore. Triple I T Bangalore अपने आप में बहुत बेहतरीन कॉलेज है। कुछ डेटा देख लेते हैं। उन्नीस सौ निन्यानवे में इसको स्टैब्लिश किया गया था, बैंगलोर में है, नौ एकड़ का कैंपस है, एनआईआरएफ रैंकिंग चौहत्तर है। एनआईआरएफ रैंकिंग को ध्यान मत दीजिए, क्यों? क्योंकि यहां का अभी जब मैं प्लेसमेंट डेटा आपको दिखाऊंगा तो आपको मजा आ जाएगा। आप बोलोगे वाह भाई वाह, क्या धाकड़ प्लेसमेंट डेटा है। और प्लेसमेंट डेटा के पहले प्लेसमेंट एकदम आखिरी में बताऊंगा क्योंकि प्लेसमेंट इसका सब बहुत मस्त है। सारे बैंगलोर के कॉलेजेस का प्लेसमेंट बहुत अच्छा है, ठीक है, तो इसीलिए टॉप टेन कॉलेजेस लाया हूं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसमें जाएंगे कैसे। तो इसमें जाने के लिए जेडब्ल्यू मेंस से बच्चा जाता है, जेडब्ल्यू मेंस में आपके अच्छे मार्क्स आ गए तो आप चले जाएंगे। उसके बाद जेडब्ल्यू मेंस में एग्जामिनेशन देने के बाद आपको ट्रिपल आईटी बैंगलोर का अलग से काउंसलिंग भी अप्लाई, अप्लाई करना पड़ेगा। तो उसके लिए हजार दो हजार जो भी पैसे लगते हैं वो लगेंगे, बट आप अलग से उसमें काउंसलिंग अटेंड करोगे तभी ट्रिपल आईटी बैंगलोर में जा सकते हो, तो ये ध्यान में रखिएगा। अब कैसे जाते हैं, तो ट्रिपल आईटी बैंगलोर में इंटीग्रेटेड कोर्स ही मिलता है, मतलब यहाँ पे सिर्फ बीटेक नहीं कराते हैं। इंटीग्रेटेड कोर्स का मतलब होता है BTech plus MTech, BTech plus MTech, पांच साल का ये कोर्स होता है और इसमें सिर्फ चार साल वाला जो बीटेक होता है ना वो कराते ही नहीं है, पूरे कॉलेज में कहीं नहीं कराते। तो यहाँ पे BTech plus MTech integrated CSE का और electronics कम्युनिकेशन का, सिर्फ ये दो कोर्सेज होते हैं। इसका आठ हजार कट ऑफ जाता है, जेडब्ल्यू मेंस का रैंक बता रहा हूं, और इसका दस हजार पांच सौ तक। तो मतलब मोटा मोटी आपको टॉप टेन थाउजेंड बच्चों में आना होगा जेडब्ल्यू मेंस में, तब आप इस कॉलेज में पहुंच पाओगे। अब इससे आपको देख के समझ में आ रहा होगा कि कितना ऊपर का कॉलेज है, ठीक है, ये फील हो गया होगा। अब इसका प्लेसमेंट बताता हूं, लेकिन हाँ ध्यान रखना, ऐसा मत सोचने लगना सर इतना भारी कॉलेज बताओगे तो हम कैसे जा पाएंगे। We need to know a little ऐसा ऐसा कॉलेज जो एवरेज लेवल हो जहां हम भी इंटर कर पाए, वो भी बताऊंगा, डोंट वरी। दस कॉलेजेस हैं। तो नंबर वन पे ये हो गया। अब यहाँ पे जरा देख लो फीस कितनी लगती है। तो Tuition fees per semester one lakh ninety two thousand, मतलब मोटा मोटी तुम दो लाख रुपए मान लो, दो लाख रुपए एक सेमेस्टर का टोटल होते हैं आठ सेमेस्टर बच्चों के पास, क्योंकि एक साल में दो सेमेस्टर होता है। एट सेमेस्टर सिक्सटीन लाख रुपीस के आसपास का सिर्फ ट्यूशन फीस पढ़ने का खर्चा है, रहने का खर्चा अलग, बाकी खर्चे अलग। और Bangalore itself is a very costly place, Bangalore में कोई चीज सस्ती नहीं है, मैं खुद रहता हूं तो I know that for sure. तो ये तो मैं जरूर कहूंगा कि सस्ता नहीं है, महंगा है, आपको पढ़ाई करना थोड़ा सा यहाँ पे महंगा पड़ेगा। और अगर ओवरऑल पूरा पढ़ाई का खर्च मानो तो ओवरऑल पूरा पढ़ाई का खर्च करीबन पच्चीस लाख रुपए के आसपास आपका आ जाता है, ठीक है। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, पैकेजेस क्या लगते हैं। अब देखो तुम 25 लाख रुपए अगर देते हो चार साल में, 25 लाख, जबकि 25 लाख में तुम एकदम लैविश रहोगे और बढ़िया पढ़ोगे, तो अगर इतना भी देते हो तुम चार साल में, तो वो पूरा का पूरा कॉस्ट तुम्हारा एक साल में रिकवर होता हुआ दिख रहा है। दिख रहा है क्या? मीडियन पैकेज, मीडियन पैकेज 27 लाख से ज्यादा है। मीडियन पैकेज का मतलब होता है वो पैकेज जो मेजोरिटी बच्चों को लग रहा है। देखो एवरेज होता है जो सबका मिला के एवरेज कर दिया, उससे ज्यादा ऑथेंटिक डेटा होता है मीडियन पैकेज, क्योंकि median package is the package जो मेजोरिटी बच्चों को ये पैकेज लग रहा है, ठीक है। और highest package is 65 lakhs per annum. तो ये है ट्रिपल आईटी बैंगलोर की क्वालिटी, समझ पाए? क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके सारे डिटेल्स, मैक्सिमम डिटेल्स आपको सब कुछ मिल जाएगा triple I T B dot A C dot in, triple I T Bangalore dot A C dot in, ठीक है। अब ये है अगला, ये कॉलेज कौन सा है? This is RV college of engineering. ये बैंगलोर का एक प्राइवेट कॉलेज है, बहुत फेमस कॉलेज है, बट बहुत अच्छा कॉलेज है प्राइवेट होने के बावजूद। अब ध्यान से देखो, 1963 में इसको स्टैब्लिश किया गया था, बैंगलोर में है, करीबन 17 एकड़ के आसपास का कैंपस है। एनआईआरएफ रैंकिंग 96 है, एनआईआरएफ रैंकिंग को बाजू रखते हैं। कैसे कैसे जा सकते हो इसमें? kcet, कर्नाटक का अपना एक इंजीनियरिंग कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है kcet, kcet के थ्रू जा सकते हैं। comedk एक एग्जामिनेशन होता है कर्नाटक का, अगेन एग्जामिनेशन होता है, इस एग्जामिनेशन के थ्रू भी जा सकते हो। अब ध्यान दीजिएगा, kcet एग्जामिनेशन सिर्फ वहां का वो बच्चा भर सकता है जो कर्नाटक का रहने वाला बच्चा है, डोमिसाइल उसका वहीं का होना चाहिए। लेकिन comedk कोई भी बच्चा, ऑल इंडिया का कोई भी बच्चा भर सकता है। ये दोनों इन एग्जामिनेशंस में डिफरेंस है, ठीक। तो आप comedk से भी जा सकते हैं, kcet से भी जा सकते हैं। अब मसला ये है कि kcet से अगर आप जाते हैं तो computer science इंजीनियरिंग जैसे एग्जामिनेशन मतलब ब्रांच के लिए आपको करीबन डेढ़ सौ रैंक तक में आना होगा kcet में, और अगर आप comedk में हैं तो करीबन तीन सौ तक में आ सकते हैं। तो ये अच्छी बात है। और comedk के थ्रू जाते भी हैं बहुत सारे बच्चे, मतलब मेरे तो बहुत सारे मेरे दोस्त लोग गए हुए हैं यहाँ पे जो kcet से, सॉरी comedk से गए भी हैं, पढ़े भी हैं और आज अच्छी नौकरी भी कर रहे हैं, ठीक है। अब फीस स्ट्रक्चर, यहाँ पे मेजर चेंज आता है। तो ट्यूशन फीस जो बच्चा kcet से जाता है, मतलब वो जो कर्नाटक का बच्चा है, जो कर्नाटक डोमिसाइल रखे हुए हैं, उसको फीस देनी पड़ती है करीबन तिरासी हजार रुपए, मतलब मोटा मोटी मान लो तुम नब्बे हजार रुपए, नब्बे हजार रुपए आपका पर सेमेस्टर, पर ईयर का फीस है, सॉरी एक साल का। लेकिन वहीं पे ये दो लाख इक्कीस हजार हो जाता है अगर comedk से मिलता है आपको सीट तो।
तो अब आपको प्राइस में डिफरेंस दिख रहा होगा कि कहाँ पे नाइन्टी थाउजेंड इंटू फोर मतलब 3.6 लाख में आपका इंजीनियरिंग कंप्लीट हो जाएगा अगर आप कर्नाटक के रहने वाले हैं। अगर आप ऑल इंडिया कोटा से जाते हैं या फिर कर्नाटक के भी रहने वाले हैं बट comedk से जाते हैं, तो comedk से होता क्या है ना कि एक्चुअली ये comedk से जनरली ये प्राइवेट सीट्स कही जाती है इसको, मतलब ये सरकारी टाइप से नहीं होता, ये थोड़ा प्राइवेट, इसीलिए इसका पैसा ज्यादा है। तो comedk से अगर आप जाते हैं तो आपको 2.2 लैक्स मतलब 2.25 मान लो और उसको चार से गुना कर लो, मतलब करीबन 9 लाख रुपए के आसपास का खर्चा है। तो मोटा मोटी तीन गुना के आसपास पकड़ सकते हो, बस ये अंतर है। क्लियर? बट स्टिल 9 लाख भी बुरा नहीं है, क्योंकि आज के डेट में तो यार आईआईटी की फीस ही 2 लाख रुपए हो गई है, तो इट्स नॉट दैट बैड. तो this is the current scenario. Now moving forward, package देख लो, 18 लाख का मीडियन पैकेज और 62 लाख का एवरेज। 18 लाख का मीडियन का मतलब ये होता है कि भैया मेजॉरिटी बच्चों को 18 लाख रुपए पर एनम लग रहा है, and which is very much possible, Bangalore में इतने लग जाते हैं, ठीक। तो this is the good part. Now moving forward, सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा R V C dot E D U dot in पे, तो ये इनका ऑफिशियल वेबसाइट है आरवी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग का। अब आते हैं नेक्स्ट इज पीईएस यूनिवर्सिटी, जिसका दूसरा नाम बहुत कॉमन फेमस नाम है पेसिट। तो पेसिट या पीईएस यूनिवर्सिटी, ये भी एक बहुत ही बढ़िया सा कॉलेज है। यहाँ से भी करोड़ों के पैकेजेस लगते हैं। इनफैक्ट अभी कुछ साल पहले की बात है कि यहाँ पे ये न्यूज में था ये कॉलेज, क्योंकि एक करोड़ से ऊपर का हाईएस्ट पैकेज गया था यहाँ, समझ रहे हो। चलिए तो अब इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं, जल्दी से आ जाइए। डिटेल है इसमें 1972 में बना है, बैंगलोर में है, 50 एकड़ का कैंपस है, एनआईआरएफ रैंकिंग 100 है। थोड़ा और डिटेल जान लेते हैं। K E A C T, K C E T के थ्रू भी जा सकते हो, और kcet के साथ साथ इसका अपना भी एक एग्जामिनेशन होता है पेसैट। तो पेसैट मतलब पीईएस स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट, ये पेसैट के थ्रू भी जा सकते हो, जेडब्ल्यू मेंस के थ्रू भी जा सकते हो। और वैसे मेरी जानकारी कहती है कि आप यहाँ पे कॉमेड के comedk के थ्रू भी जा सकते हैं। अब पता नहीं, मेरे टाइम पे तो जाते थे, अभी इस टाइम पे नहीं पता मेरे को। तो मैंने अपने टाइम पे भी comedk दिया था और मेरा सिलेक्शन भी हो गया था ये पेसेट के लिए, बट चूंकि इतने पैसे लग रहे थे उस वक्त भी बहुत महंगा था, मेरे टाइम पे करीबन 1.5 लाख रुपीस पर ईयर का फीस लगता था, तो उतने पैसे ही नहीं थे मेरे पास, मैं कहाँ से करता। तो comedk के थ्रू भी उस वक्त जाते थे, मोस्ट प्रोबेबली अभी भी जाते होंगे, एक बार चेक कर लेना। बट इतने तीन तरीके से तो जाते ही हैं, ठीक। अब यहाँ तीन तरीकों से जाते हैं तो कैसे जाएंगे या क्या है इसका बाकी डिटेल। तो kcet के थ्रू हमारे को, मतलब मेरे को डेटा मिला कि करीबन 800 रैंक तक आपको computer science मिल जाएगा। अब जेईई मेंस का और पेसेट का डेटा मेरे को मिल नहीं पाया, तो आप लेकिन कॉलेज से डायरेक्टली संपर्क करके पता कीजिएगा कि भैया कितने रैंक तक लेते हैं। फीस की बात करते हैं तो कोर्स फीस पर ईयर तिरासी हजार रुपए, किसके लिए? सीईटी कोटा, kcet से जो जा रहा है। लेकिन वहीं पे कोई बच्चा पेसैट से जाए या comedk से जाए तो वो दोनों ही केस में ये लोग ज्यादा पैसा लेते हैं। और ज्यादा पैसा कितना, देखो जरा, देखो जरा, 83,000 और ये है 4,50,000। मतलब ये तो देखकर मतलब मेरा एकदम दिमाग ही उड़ गया। मैं बोला भाई ये कोई है, मतलब ये कुछ कुछ कोरिलेशन है, बट एक्चुअली में ये इतना पैसा लेते हैं और पता नहीं देने वाले लोग देते भी हैं, तो हाँ ठीक है।
ठीक है, समझ गए। तो this is the difference pessat में। आ, अब कारण बहुत मुख्य है कि ये लोग इतना पैसा क्यों लेते हैं, क्योंकि भैया इनका प्लेसमेंट पैकेज बहुत अच्छा है। तो 18 लाख मीडियन पैकेज है, मतलब मेजोरिटी बच्चों को 18 लाख के आसपास का पैकेज लग रहा है। 65 लाख इनका हाईएस्ट पैकेज है, तो वो हाईएस्ट भी, और ये हाईएस्ट अभी पिछले सालों में, जैसे अभी एक टाइम्स ऑफ इंडिया में एक न्यूज आया था, PES student gets 1.5 crore per year offer in UK. तो ये देख पा रहे हो, तो ये सारे न्यूज आ रहे हैं, इसकी वजह से ये कॉलेज ये थोड़ा सा हाइप में बना हुआ है ये यूनिवर्सिटी, कि भैया बच्चा यहाँ पे जाना चाहता है, क्योंकि 1 करोड़ 1.5 करोड़ किसको बुरा लग रहा है, लोग बोलेंगे हाँ भैया हम 30 लाख देने के लिए तैयार हैं, समझ रहे हो। तो दिस इज द मतलब गुडनेस ब्यूटी जो कह लो ऑफ दिस कॉलेज। आगे बढ़ते हैं, सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा P E S dot E D U dot in पे, मतलब P E S dot E D U पे, तो यहाँ वेबसाइट पे चले जाना। अब next is M S Ramaiah institute of technology, ये भी बैंगलोर का एक बहुत बढ़िया फेमस कॉलेज है, 62 में बना था, 85 एकड़ का कैंपस है, 78 एनआईआरएफ रैंकिंग है। अब यहाँ पे कैसे कैसे जा सकते हैं, तो kcet के थ्रू जा सकते हैं, comedk के थ्रू जा सकते हैं, ये दो तरीके हैं, ये दो पहले से भी आ रहा है। फिर kcet की बात करें तो kcet में 827 रैंक के आसपास में computer science मिल रहा है या बंद हो रहा है। comedk के थ्रू ये करीबन 1000 रैंक तक जाता है, ठीक। अब ये हो गया detail. Now moving forward, fees के बारे में बात करते हैं। तो फीस के बारे में अगर बात करें तो 83,000 के आसपास kcet और 221 comedk, तो ये मोटा मोटी फिक्स है पूरे बैंगलोर के, मतलब कर्नाटक के कॉलेजेस के आस, मतलब कर्नाटक नहीं बैंगलोर के कॉलेजेस कहना चाहिए, क्योंकि बैंगलोर में ऐसे थोड़े फीस ज़्यादा है। बैंगलोर के बाहर जाओगे कर्नाटक के दूसरे कॉलेजेस में तो थोड़ी फीस कम है, ठीक है। चलिए सर, कौन सा फॉर्म के आ, कौन सा फॉर्म कब आएगा वीडियो प्लीज। अच्छा ठीक है, वो वो वीडियो बना देंगे, डोंट वरी, ठीक है। चलिए, तो सारे लोग नीचे डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा, वहां पे गूगल फॉर्म आपको मिल जाएगा। जो जो बच्चा बैंगलोर में मिलना चाह रहा है गूगल फॉर्म भर दो, दिल्ली पुणे वाले भी गूगल फॉर्म भर दें, और दूसरे शहरों वाले बच्चे भी गूगल फॉर्म भर दीजिए कि सर मेरे को इस शहर में मिलना है, मैं इस शहर में रहता हूँ, मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ कि आप इस शहर आओ, तो नीचे गूगल फॉर्म भर दीजिएगा। चलिए अब अगला क्या है, एवरेज पैकेज। तो करीबन आठ, साढ़े सात, आठ लाख रुपए के आसपास का एवरेज है, इनका मीडियन नहीं मिल पाया अपने को। हाईएस्ट पैकेज 50 लाख है, तो इनका मीडियन भी करीबन 12-14 लाख रुपए से ऊपर होगा। Moving forward, M S R I T dot E D U इनका वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। अब अगला है भूषण्या, भूषण्यना Mukundas Srinivasa, Srinivasaiah college of engineering, sorry B M S college of engineering, इसको पढ़ लेते हैं, ज्यादा आसान पड़ेगा अपने लिए। तो B M S college of engineering है, ये B M S college of engineering के बारे में डिटेल देख लेते हैं। ऐसे बी एम एस मेरे को पता है, लेकिन आज पहली बार मैंने भी बी एम एस का फुल फॉर्म देखा, तो शायद मेरे लिए भी थोड़ा कठिन था। तो बी एम एस कॉलेज 1946 में बना हुआ है, काफी पुराना है, देख ही रहे हो तुम। 11 एकड़ का कैंपस है, 98 एनआईआरएफ रैंकिंग है। kcet के थ्रू और comedk के थ्रू इसमें बच्चा एंटर करता है। 841, 943 क्लोजिंग रैंक है सीएसई के लिए। और अगर देखा जाए तो kcet aided seats, aided seats का मतलब होता है जो बच्चों को फाइनेंशियल असिस्टेंस की आवश्यकता है, उन बच्चों के लिए फीस लगती है 43,000 पर ईयर।
जिनको आवश्यकता नहीं है, जो फाइनेंशियली वेल ऑफ है, उनका 83,000 और कॉमेड के वालों का 2,21,000, ठीक है। वो सारा डिटेल कॉमन है। एवरेज पैकेज का डेटा मिला 9 लाख है एवरेज पैकेज, तो हर हाल में इसका मीडियन पैकेज 14 लाख 15 लाख के आसपास या उससे ऊपर होगा। हाईएस्ट पैकेज 46 लाख के आसपास का है और बाकी सारा information B M S C E dot A C dot in पे मिल जाएगा आपको। अब अगला है university of Visvesvaraya, Visvesvaraya college of engineering. ये भी बहुत बढ़िया कॉलेज है। विश्वेश्वरैया सर को आप सारे लोग जानते होंगे, the best engineer of the country कहा जाता है इनको। नाइनटीन सेवनटीन का एस्टैब्लिश्ड कॉलेज है, मतलब बहुत पुराना है और 50 एकर्स का कैंपस है, 101 एन I R F ranking है। मूविंग फॉरवर्ड के सी ई टी से इनका काउंसलिंग होता है। comedk में मेरे को नहीं दिखा, तुम चेक कर लेना एक बार, वैसे comedk से होना चाहिए। सी एस ई में 1969 मतलब करीबन 2000 के रैंक के आसपास लाओगे तो सी एस ई इसमें मिल जाएगा। ट्यूशन फीस 23,810, यही पता चला, तो बाकी इन्फॉर्मेशन नहीं था इसलिए मैं नहीं निकाल पाया, बस तुम अगर चाहिए तो जाके एक बार देखना। 7 लाख का average package, highest package 30 lakhs which is again not bad. और भाई तुमसे फीस भी तो बहुत कम ले रहे हैं, देखो तेईस हज़ार रुपये चौबीस हज़ार रुपये फीस लग रही है, तो अच्छी बात है। सारा detail U V C E dot A C dot in पे मिल जाएगा। Next is D S C E college, Dayanand Sagar college of engineering. इस कॉलेज में आप 1979 में बना हुआ है, 30 एकड़ का कैंपस है, 200 का रैंकिंग है। के सी ई टी comedk दोनों से जा सकते हो। सी एस ई का इकतीस सौ, इकतीस सौ के आसपास का क्लोजिंग रैंक बन रहा है, तो करीबन 3100 के आसपास इस क्लोजिंग रैंक में तुम यहाँ जा सकते हो। Fees 83,000, 28,000 for reserve category, S C S T, वो जो सारे कैटेगरीज वाले हैं उनके लिए 28,000, बाकी नॉर्मल बच्चों के लिए 83,000 और comedk के लिए 2,21,000, ठीक है। और 10 लाख पर एनम का एवरेज है, तो अगर तुम समझ गए होगे अगर इतना एवरेज है तो मीडियन पैकेज 14-15 आराम से जाता है और हाईएस्ट पैकेज 45 लाख। तो again a good college. And then D S C dot E D U dot in पे सारा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। B I T Bangalore, this is Bangalore Institute of Technology है, B I T stand for that only. यहाँ का 15 एकड़ का कैंपस 1979 में बना हुआ, 250 की रैंकिंग। के सी ई टी comedk दोनों से लेते हैं। रैंकिंग में सैंतीस सौ, साढ़े तीन हज़ार, मतलब साढ़े तीन चार हज़ार के रैंक में अगर आ जाते हो comedk या के सी ई टी में तो चले जाओगे सी एस ई में। तिरासी हज़ार, दो लाख इक्कीस हज़ार फीस वही सेम है। साढ़े छः लाख का एवरेज दिख रहा है, 37.5 लाख का टोटल हाईएस्ट पैकेज दिख रहा है। काबिल हो तो भैया आराम से 10-12 लाख का पैकेज लगा लोगे। क्लियर बात। और आगे बढ़ते हैं। अब सारा का सारा information B I T Bangalore dot E D U dot in पे मिल जाएगा आपको। Next is B M S Institute of Technology and Management. ये वही बी एम एस सी जो है ना, जो भूषण्या करके जो नाम था, ये वही सेम कॉलेज है, बस उन्हीं का अलग ग्रुप है, दूसरा कॉलेज। 25 एकड़ का कैंपस 2002 में बना हुआ है, बहुत रिसेंट है इसलिए नया नाम भी है। ना 169 एन I F ranking है। के सी ई टी comedk दोनों से लेता है। computer science जाने के लिए आपको 3300 से 4000, साढ़े चार हज़ार रैंक तक लाना पड़ेगा। मूविंग फॉरवर्ड फीस वही सेम स्ट्रक्चर 83,000 और 2,21,000। और मूविंग फॉरवर्ड आठ लाख के आसपास का एवरेज पैकेज, चौवालीस लाख के आसपास का हाईएस्ट पैकेज। तो ये डिटेल भी आपको समझ में आ गया। And then B M S I T dot A C dot in, ये इनका ऑफिशियल वेबसाइट है। And last but not the least again Visvesvaraya institute of technology, बहुत बढ़िया कॉलेज है, M Visvesvaraya institute of technology. तो ये दसवां है हमारे लिस्ट पे। डिटेल्स 133 एकड़्स का कैंपस है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा कैंपस है, 86 में बना हुआ है, 250 की रैंकिंग है। kcet comedk दोनों से लेते हैं बच्चे ये लोग computer science के लिए। अठहत्तर सौ छः हज़ार इतने रैंक तक पे भी बच्चे यहाँ पे जाते हैं और जाकर इनरोल हो जाते हैं। मूविंग फॉरवर्ड, फीस वही स्ट्रक्चर सेम है, सारे मोस्टली सारे कॉलेजेस का स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है। साढ़े पाँच लाख का एवरेज है, सत्ताईस लाख का हाईएस्ट है, बट इससे ज़्यादा पैकेजेस भी इस कॉलेज में जाते हैं। ठीक है, तो I hope सारे बच्चों को पूरा डिटेल समझ में आ गया होगा। अब देखो ये सारा डिटेल मैंने तुमको बता दिया, बैंगलोर के टॉप टेन कॉलेजेस बता दिए। इसमें से तुमको जो भी कॉलेज समझ में आया चुन लो। हालांकि कॉलेज चुनने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है comedk का एग्जामिनेशन और kcet का एग्जामिनेशन जरूर दीजिएगा। ठीक है, इससे आपको ये सारे कॉलेजेस खुल जाएंगे, जहां पे भी जा पाओ तुम अपने रैंकिंग के हिसाब से चले जाओगे। ठीक है, अब सर बैंगलोर आना है आरसीबी के लिए, अच्छा बिल्कुल आइए आरसीबी के लिए, ये इनका वेबसाइट है। और मैं बैंगलोर आ रहा हूँ, मतलब बैंगलोर में ही हूँ, लेकिन तुम लोगों के लिए कल एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया है ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर के लिए, twenty eighth October six P M, कहाँ पे, तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा गूगल मैप पे Vedantu EBC square H S R layout. तो वेदांतु ईबीसी स्क्वायर अगर आप लिखेंगे तो आपको ऑफिस का लोकेशन मिल जाएगा, वहीं पे आना है फोर्थ फ्लोर पे। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, फोर्थ नवंबर, चार नवंबर को मैं दिल्ली में रहूंगा, फोर्थ नवंबर दिल्ली, और फिफ्थ नवंबर को मैं पुणे में रहूंगा, fifth November is in Pune. ठीक है, तो ये मैं इन जगहों पे मौजूद रहूंगा, आप सारे लोग आ सकते हैं मिलने। मिलने आने के लिए क्या तरीका होगा, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल फॉर्म दिया हुआ है, रुको मैं दिखा देता हूँ। हाँ, सारे लोग को नीचे ये भी दिख रहा होगा कि भैया तुम आ सकते हो। एक सेकेंड रुक जाओ, ये रहा यूट्यूब, हाँ जी, ये सारे लोग को दिख रहा है, ये चैनल है, इसी चैनल, अरे सॉरी, हाँ जी हाँ जी, कहाँ गया कहाँ गया, ये वीडियो चल रहा है, तो इसी वीडियो को ओपन कर लो। जैसे ही इस वीडियो को ओपन करते हो, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिखेगा, खुल जा सिमसिम, हाँ, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिखेगा। इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही जाते हो तुमको यहाँ पे दिख जाएगा, क्या हो गया, ये लिंक नहीं डाला क्या गूगल फॉर्म का? गूगल फॉर्म का लिंक डालना भूल गए, मैं गूगल फॉर्म का लिंक डलवाता हूँ। और गूगल फॉर्म के इस लिंक पे जो भी डिस्क्रिप्शन में गूगल फॉर्म का लिंक होगा उसको फिल आउट कर दीजिएगा। You will get an invitation at your email ID, और उस ईमेल आईडी पे इनविटेशन मिलते ही आप आ सकते हैं। ठीक है, so ladies and gentleman, that was all for this session. I hope you liked and enjoyed the session. If that is the case तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसा बेहतरीन सेशन मिलते रहेगा। और किसी और सेशन की आवश्यकता हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.